अच्छी Coffee का मज़ा ही अलग है, लेकिन इशू ये है कि अच्छी Coffee हमें मिले कैसे? घर में बनी हुई Coffee का वो स्वाद नहीं हो सकता। इसलिए मैंने India में मिलने वाली सारी Coffee Machines को खरीदा, उन्हें टेस्ट किया, उन्हें कंपेयर किया और इस video के अंदर मैं आपको एक ऐसा कंपैरिजन दिखाऊंगा जो आपको India में तो कोई और नहीं दिखा सकता, ये मेरी गारंटी है। और एक और चीज़ की गारंटी लेता हूं कि आप अपनी अगली Coffee Best पीने वाले हैं, चाहे अपने घर पे चाहे ऑफिस में। जो लोग अच्छी Coffee के शौकीन हैं उन्हें Coffee Machine की कीमत नहीं बल्कि Coffee कितने अच्छे से ब्रू हुई है इसका बहुत ज़्यादा फर्क पड़ता है। मैं आप सभी उन Coffee lovers को ये बता दूं कि इस video के अंदर जितनी भी मशीन्स आप आगे देखने वाले हैं उनमें से किसी भी मशीन को मैंने किसी ब्रांड से नहीं लिया। मैंने सारी मशीन्स को खुद खरीदा है, इन सारी मशीन्स को कई महीनों से यूज़ कर रहा हूं और उसके बाद मैं आज आपको एक कंपैरिजन video बना के दिखा रहा हूं। अब आप कहेंगे मैं ऐसा काम करता क्यों हूं? यही मेरा प्रोफेशन है और यही मेरा बिजनेस मॉडल। मैं आपको इसी तरीके के कंपैरिजन्स दिखाता हूं और इसके बाद आपको अपने अफिलिएट लिंक देता हूं खरीदने के लिए इन्हीं प्रोडक्ट्स को, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेंगे या फिर vmone kitchen appliance list में मिलेंगे। अगर आप उन लिंक से अपनी परचेस को पूरा करेंगे तो इस चैनल की बिना आपके प्राइस को एक रुपया भी चेंज करे हुए थोड़ी सी मदद होती है, जिससे हम अच्छी Coffee भी पीते हैं और आपको अच्छी Coffee भी पिलाते हैं और आपको ऐसे वीडियोस भी दिखाते हैं। अब आपको मैं अलग-अलग टाइप की Coffee Machines के बारे में बताता हूं, लेकिन सबसे पहले आपको एक बिल्कुल बेसिक मशीन के बारे में बताता हूं जिसे हम ऑन अ डेली कोर्स अपने ऑफिस में यूज़ करते हैं। It's a normal vending machine जो आपके ऑफिस या आपने कभी मार्केट में देखी होगी, और इस वेंडिंग मशीन में जो Coffee मिलती है वो बहुत बेसिक है। आप इससे किसी भी अलग-अलग तरीके के प्रीमिक्स पाउडर्स ले सकते हैं और इनमें सिर्फ गर्म पानी ऐड करने से आपको एक रेडीमेड Coffee बनके तैयार मिलेगी, जो एक नॉर्मल बेसिक Coffee है। मतलब आप ये कह सकते हैं कि उसमें Coffee का टेस्ट आएगा और वो ब्रू है नहीं, बिल्कुल भी नहीं। वो एक इंस्टेंट Coffee का टेस्ट देती है। ये एक बेसिक वेंडिंग मशीन है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट कुछ इस तरीके की है तो मैंने कई वेंडिंग मशीन्स को टेस्ट किया है, मतलब कई वेंडिंग मशीन्स को टेस्ट किया है और कई टाइप के पाउडर्स को मैंने टेस्ट किया है। I can suggest you the best one, उसके लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, लेकिन Coffee lovers के लिए ये वेंडिंग मशीन बिल्कुल सही नहीं है।
Now let's move to another category जिसके अंदर आपको एक अलग ब्रांड मिलता है और एक अलग टाइप की Coffee Machine मिलती है। This is a proper coffee machine category. मैं बात कर रहा हूं ब्लैक एंड डेकर की Coffee Machine के बारे में, और क्योंकि ये इतना फेमस ब्रांड है और क्योंकि ये इतना ज़्यादा पॉपुलर मॉडल है और ये इतना चीप भी है, यानी इतना सस्ता भी है, तो इसे मैंने ख़रीदा और इससे भी Coffee बनाने को ट्राई किया। लेकिन I can tell you that इसके अंदर you know it needs a lot of improvement, क्योंकि Coffee जो निकलती है उसमें बहुत ज़्यादा फिल्ट्रेशन की रिक्वायरमेंट होती है। And overall I can say that इसकी बिल्ड क्वालिटी इतनी ज़्यादा ख़राब है कि ये शायद ही छः महीने या उससे कम लास्ट करे। ये ब्लैक एंड डेकर का बिल्कुल बेस लाइन मॉडल है और इस बेस लाइन मॉडल को टेस्ट करने का सिर्फ एक ही पर्पस था ताकि मैं आपको बता सकूं that if you are a coffee lover तो आपको स्टार्टिंग पॉइंट यहां से नहीं रखना है। थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ कुछ भी नहीं होते और उसके अंदर अगर आप एक अच्छी Coffee Machine ले लेते हैं तो आपको लगता है कि यार इट्स अ जैकपॉट, आप घर में अच्छी ब्रू Coffee बना पाएंगे और you know किसी भी टाइप की ब्रू आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। बट ऐसा नहीं है, आपकी जो Coffee है वो ब्रू प्रॉपरली नहीं होगी, इनफैक्ट बर्न हो जाएगी इसके अंदर। That's what I realised. And इसके अंदर आपको फिल्ट्रेशन बहुत ज़्यादा करनी पड़ेगी। फिल्टर पेपर यूज़ करने के बावजूद भी आपको बहुत ज़्यादा you know unfiltered coffee मिलेगी, which is really really bad. At the same time मैं ये भी नहीं कहता कि ब्लैक एंड डेकर का कोई भी Coffee Machine का ऐसा मॉडल नहीं है जिसे मैं रेकमेंड नहीं करता, but certainly I don't recommend this particular model. And I think that इस मॉडल के अंदर बहुत सारी इंप्रूवमेंट्स की ज़रूरत है एंड ओवरऑल इसकी बिल्ड क्वालिटी भी इतनी अच्छी नहीं है दैट आई थिंक कि ये छः महीने भी लास्ट कर पाएगी। थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंदर I think it is a very very you know cost effective coffee machine, but I don't recommend to buy this. अगली कैटेगरी की तरफ बढ़ते हैं और यहाँ पे मैं कैप्सूल Coffee Machines की बात करूंगा। आप कहेंगे यार कैप्सूल दवाई खा रहे हैं या Coffee? एक्चुअली में कैप्सूल Coffee Machines भी बहुत ज़्यादा पॉपुलर हुआ भी करती थी और आज भी कई जगह बहुत ज़्यादा पॉपुलर हैं। मैंने कोई नई मशीन नहीं खरीदी थी क्योंकि ऑलरेडी मेरे पास एक कैप्सूल Coffee Machine पड़ी थी, तो मैंने उसी को यूज़ करके आपको ये दिखाने की कोशिश करी है कि क्या ये आपकी पसंद में आएगी।
Let's see. मेरे पास कैफे Coffee डे की कैप्सूल Coffee Machine है जिसका नाम ओरायन है। इसकी बिल्ड क्वालिटी अच्छी है, ये पॉलीकार्बोनेट बॉडी से बनी है। इसमें वन लीटर वाटर कैपेसिटी आपको देखने को मिलती है। इसमें पुश बटन कंट्रोल्स मिलते हैं और ये 450 वॉट की मशीन है। बट प्रॉब्लम जानते हैं क्या है? इसके अंदर Coffee के कैप्सूल्स मिलना is like a big fight. Coffee capsules दूसरे ब्रांड्स के जैसे Starbucks के या किसी और ब्रांड के आपको इजीली अवेलेबल हो तो जाएंगे, अमेजॉन पे भी मिलेंगे, लेकिन वो इस मशीन में फिट होंगे या नहीं, that is a challenge. And Cafe Coffee Day की ये मशीन मेरे पास इसलिए अब सिर्फ पड़ी है और मैं इसे यूज़ नहीं करता हूँ क्योंकि कैफ़े Coffee डे के अपने ही कैप्सूल्स अब नहीं मिल पा रहे हैं काफ़ी टाइम से। And this is the same case with other capsule coffee machines. इन सब की जो सप्लाई है, कैप्सूल सप्लाई, ये इतनी लिमिटेड होती है और इतने कम मिलते हैं ये और इतने ओवर प्राइस्ड मिलते हैं जब भी ये अवेलेबल होते हैं कि आप एक कॉस्ट इफेक्टिव Coffee नहीं पी सकते अपने पास। मतलब you know at least you can understand कि आप एक अच्छी और रीजनेबल Coffee एंजॉय नहीं कर पाएंगे on a daily basis. Now that is one of the concerns जिसकी वजह से मैं इस मशीन को भी रेकमेंड नहीं करता और इस जैसी किसी और मशीन को भी Coffee पीने के लिए रेकमेंड नहीं करता हूँ, because जो Coffee का टेस्ट है वो भी ऐसा नहीं है कि आपने बहुत अच्छी सी फ्रेश ब्रू करी हुई Coffee पी है और उसमें आपको बहुत मज़ा आ रहा है, ऐसा नहीं है। Only if you enjoy the flavoured coffee then you can go for this coffee capsule coffee machine. But otherwise capsule coffee machine को मैं अगर आज की डेट में एक नया बायर हूं, I would never prefer this kind of a machine for my daily coffee. अब बढ़ते हैं अपनी रियल Coffee Machine कैटेगरी पे, जहां पे आप अपने घर पे रोस्टेड Coffee बीन्स को ग्राइंड करके उसके बाद रियल ब्रू Coffee का मजा ले सकते हैं। And I am talking about these two machines. इन दोनों मशीन को मेरा खरीदने का पर्पस यही था कि मैं एक बहुत अच्छी लेकिन at the same time reasonable coffee machine लेना चाहता था जिसमें मैं रियल ब्रू Coffee का मज़ा ले सकूं और उसके अंदर प्रेशर की मुझे कोई कमी ना हो। I am just going to tell you one single thing about coffee machines कि अगर आप कोई भी Coffee Machine ले रहे हैं और उसमें नाइन बार या फिर उससे कम प्रेशर है, then वो Coffee Machine आपको कभी भी अच्छा टेस्ट नहीं देगी, ब्रू Coffee का एटलीस्ट। उस Coffee Machine का कम से कम नाइन या उससे ऊपर बार का प्रेशर होना चाहिए। एंड ये दोनों Coffee Machines उसी कैटेगरी में फॉल करती हैं, इसलिए मैंने इन दोनों को खरीदा। एंड डेली मैं इन दोनों Coffee Machine से एक एक Coffee पीता हूँ ताकि मैं इन्हें कंपेयर करके और पूरी मेरी टीम पीती है ताकि हम सारे कंपेयर करके आपको ये बता सकें कि Best Coffee Machine कौन सी है। इन दोनों Coffee Machines की लुक्स और डिज़ाइन ऑलमोस्ट सिमिलर हैं। मैंने ऑलमोस्ट इसलिए बोला क्योंकि मॉर्फी रिचर्ड्स में आपको प्लास्टिक बॉडी मिलेगी, जबकि अगारो की Coffee Machine में आपको स्टेनलेस स्टील बॉडी देखने को मिलेगी। दोनों में ही आपको डबल शॉट प्रीसेट्स देखने को मिलेंगे और दोनों में ही rotating stainless steel frothing wand देखने को मिलेगा। दोनों में आपको प्रेशर कंट्रोल नॉब्स भी देखने को मिलेंगे, लेकिन अगारो के अंदर एक स्पेशल चीज है जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है एक अच्छी ब्रू Coffee के लिए, और वो है एनालॉग डायल थर्मोमीटर। बिना टेम्परेचर जाने आप अच्छी ब्रू Coffee कभी नहीं बना सकते। ये सब Coffee lovers को पता है, और अगर आपको नहीं पता था तो आज आपको मैंने बता दिया कि आप एक सही टेम्परेचर पे अपनी ब्रू Coffee को अगर बनाएँगे तो आप उसे सबसे ज़्यादा एंजॉय करेंगे और उसका टेस्ट और उसकी अरोमा आपको बहुत लंबे समय तक याद आती रहेगी। अगारो की Coffee Machine के अंदर आपको 15 बार का प्रेशर देखने को मिलेगा, जबकि मॉर्फी रिचर्ड्स के अंदर आपको 20 बार्स का। एक्स्ट्रा प्रेशर मेरे सिर्फ मिल्क फ्रॉथिंग के काम आएगा, लेकिन एक्चुअल मेन चीज जो किसी भी Coffee Machine में हमने देखनी है वो है Coffee ब्रूइंग। वो कितनी अच्छे से हो रही है ये हमारे लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और जब मैं इन दोनों मशीन्स को कंपेयर करता हूँ with the same coffee beans, तो अगारो बहुत ज़्यादा बेटर है मॉर्फी रिचर्ड्स के मुकाबले, because of one major reason, the temperature control knob. उस टेम्परेचर से हम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फंक्शंस कर सकते हैं और एक सही टेम्परेचर पे जब हम Coffee को ब्रू करते हैं तो without getting burn, without being burnt, हमें जो Coffee मिलती है दैट इज अमेजिंग. यही नहीं, हम मिल्क फ्रॉथिंग का भी टेम्परेचर कंट्रोल कर सकते हैं अगारो की इंपीरियल Coffee Machine से, and that is why it becomes a double temperature control system, जो कि अनफॉर्चुनेटली आपको मॉर्फी रिचर्ड्स में नहीं मिलता। And when you overdo the frothing और ओवरडू द ब्रूइंग तो आपको जली हुई Coffee का टेस्ट आएगा या फिर आपको पीते ही थोड़ा सा मुँह जलेगा। And you know that is not a very pleasant experience when you want to enjoy a good coffee. All in all I can say both the coffee machines are really really good और इन दोनों से आपको Coffee का रियली बहुत मज़ा आएगा। लेकिन अगर मुझे अपने घर पे Coffee Machine रख के रोज़ एक कप Coffee एंजॉय करनी होगी, then I would actually go for Agaro Imperial Coffee Machine. And the simple reason behind it is कि मुझे जिस टेम्परेचर पे Coffee पसंद है मैं उसी टेम्परेचर पे उसे ब्रू करूँगा और उसी टेम्परेचर पे उसे मैं मिल्क फ्रॉथिंग के ज़रिए गर्म करके मैं एंजॉय कर सकता हूँ। See, that is very very important for all of us. इसीलिए आप कभी भी, you know, you go to Starbucks, you go to any other good coffee place, वहाँ पे आपको एक सर्टेन टेम्परेचर पे ही Coffee सर्व करी जाती है, and that is very very important.
इसीलिए but let's talk about the pros and cons of both the machines. Agaro में आपको वन ईयर की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी मिलती है, जबकि मॉर्फी रिचर्ड्स आपको देते हैं टू इयर्स की कॉम्प्रिहेंसिव वारंटी। इन दोनों के प्राइसेस लगभग आसपास ही हैं, बड़े सिमिलर हैं। नाइन्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ के अंदर आपको agaro imperial coffee machine cost करेगी इस समय, और नाइन्टी नाइन हंड्रेड रुपीज़ प्राइस है मॉर्फी रिचर्ड्स की इस Coffee Machine का। इन दोनों के लिंक्स मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। Both the machines are good, but इन दोनों के प्रोज एंड कॉन्स आपके लिए जानने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सबसे पहले हम मॉर्फी रिचर्ड्स की बात करते हैं। ये मशीन टेम्परेचर डिस्प्ले के साथ नहीं आती, कोई इंडिकेटर नहीं है। That is a biggest con for me. दूसरी जो छोटी चीज़ मैंने नोटिस करी वो है the flow of the coffee. It is slow जब आप इसे ध्यान से ऑब्जर्व करेंगे और कंपेयर करेंगे विद अगारो। दोनों मशीन्स में आपको डबल शॉट प्रीसेट मिलते हैं। इसके दो फायदे हैं। अगर आप डबल शॉट पीना चाहते हैं, if you want a stronger coffee, then एक सिंगल कप रख के आप वो एंजॉय कर सकते हैं। लेकिन अगर आपको एक साथ दो कॉफ़ीज बनानी है तो उस केस में आप दो कप्स को एक साथ रख सकते हैं और डबल शॉट प्रीसेट की मदद से आप जो Coffee ब्रू हो रही है वो दोनों कप्स में बराबर गिरेगी। इस मॉर्फी रिचर्ड्स के अंदर ये करना इम्पॉसिबल है क्योंकि जो डबल शॉट के नोजल्स हैं वो आपस में इतनी क्लोज हैं कि आप वो दो अलग-अलग कप साथ में रख ही नहीं पाएँगे। That is the main issue और ये बहुत प्रैक्टिकल इशू है। जब हमने दो कप साथ में रख के टेस्ट किया देन वी अंडरस्टूड दिस. सारे कौन सी नहीं है, मॉर्फी रिचर्ड्स की इस मशीन के अंदर कुछ बहुत अच्छे और स्ट्रॉन्ग प्रोज भी हैं। इसका ये पोर्टा फिल्टर, यानी जिसके अंदर आप अपनी रोस्टेड बीन्स को ग्राइंड करने के बाद इसमें डालेंगे और इसे यहाँ लगाएँगे, ये बहुत ही अच्छी क्वालिटी का बनाया गया है। It is very very good and twenty bar pressure is also very very good. इसके अंदर आप मिल्क फ्रॉथिंग करेंगे तो you know तुरंत हो जाएगा। You know it is very very good. But एक यहीं पे वो चीज़ है कि आपको you know you will have to get use to how much time do you need in this frothing, क्योंकि आप ज़्यादा जब फ्रॉथ कर लेंगे या फिर ज़्यादा गर्म हो जाएगा दूध तो वो आपका मुंह जलेगा उसको Coffee को पीने के बाद। So that is also one thing, but eventually आप you will get use to. So it's a good machine. Nine thousand nine hundred rupees इसका प्राइस है। इसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं। लेकिन अब आपको प्रोज एंड कॉन्स अगारो के बताऊं। Agaro imperial coffee machine is very very good in terms of build quality and all the things. सबसे ज़्यादा अच्छी ऑफ कोर्स मेरे लिए इसका टेम्परेचर डिस्प्ले है, जो कि डबल टेम्परेचर कंट्रोल सिस्टम है in a way. But what I like the most about this one is this filter. ये पोर्टा फिल्टर के अंदर जो फिल्टर की क्वालिटी है दैट इज टू गुड। इतनी शानदार आपको फिल्टर्ड Coffee मिलती है, मतलब कोई भी रेसिड्यू नहीं होता है और बहुत अच्छे से फिल्टरेशन होती है। That is the best part. You don't need you know a separate filter. And overall it's a very very easy to operate machine जिससे आप बहुत ईजीली Coffee बना सकते हैं। आपको जब भी फ्रॉथिंग करनी है तो आप फ्रॉथिंग का बटन दबाएंगे, जब आपको Coffee निकालनी है तो आप Coffee का बटन दबाएंगे, and that's about it. You don't need anything else. कोई रॉकेट साइंस की ज़रूरत नहीं है। आपको फ्रॉथिंग के अंदर जितना भी टेम्परेचर चाहिए, जितना भी प्रेशर चाहिए, आप उस प्रेशर को इंक्रीज डिक्रीज कर सकते हैं। नाउ ये जो कंट्रोल है आपके हाथ में, that is very very important. I am again saying कि Coffee के अंदर ये बहुत इंपॉर्टेंट है। And you know yes I can say कि इसका एक छोटा सा कॉन है कि this frother could have been a little better, but ऐसा नहीं है कि मुझे इसकी वजह से अच्छी Coffee नहीं मिल रही है। I am enjoying real creamy good coffee from this coffee machine and I am very very happy about it. 9500 rupees मेरे हिसाब से पूरी तरह वर्थ हैं अगारो की इंपीरियल Coffee Machine के लिए। What are you waiting for? इसके लिंक्स दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आई होप आप कल से एक अच्छी Coffee पीने वाले हैं। ये वीडियो प्रोफेशनली कम, अपनी पसंद के लिए मैंने ज़्यादा बनाया, क्योंकि ऐसा कंपैरिजन बनाने में मेरा अपना भी सेल्फ इंटरेस्ट था। मेरा इंटरेस्ट ये था कि मैं सबसे अच्छी Coffee Machine खरीदूं और वही मैंने खरीदी अगारो की imperial coffee machine. I think it is the best one और इसी को ही मैं अपने घर में लगा के रोज़ एक कप Coffee एंजॉय करता हूँ और करता रहूँगा। आपको कैसा लगा ये वीडियो बताइएगा ज़रूर कमेंट सेक्शन के अंदर, और अगर आपका कोई सवाल है जो आप डायरेक्टली मुझसे पूछना चाहते हैं पूछ लीजिए। और हाँ, एक और बात बताता हूँ आपको, Best Coffee बीन्स मैंने बहुत सारी देखी हैं, हर कोई हर ब्रांड उसको बेस्ट बोलता है, लेकिन मैंने 10-15 अलग-अलग Coffee बीन्स को ट्राई करने के बाद, जो कि रोस्टेड होती हैं, एक Coffee बीन्स को सिलेक्ट किया जो कि सही टेम्परेचर पे रोस्ट करी हुई बीन्स होती हैं। उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूँ। और जाने से पहले आपको मैं दो वीडियोस का सजेशन भी देके जा रहा हूँ। ये रहे वो दो वीडियोस, इनको भी ज़रूर देखिएगा। ये भी थॉरली रिसर्च्ड और बहुत अच्छे से टेस्ट करके कंपेयर करे हुए वीडियोस हैं। आपको इनको देख के भी बहुत फ़ायदा होगा। और मैं आपको मिलता हूँ अपने अगले वीडियो में बहुत ही जल्दी। Thank you very very much.